नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहन शर्मा। आज हम बात करेंगे कि क्या है पाकिस्तान का टोपेक प्लान। दोस्तों, आपको पता होगा कि 1971 में भारत ने एक युद्ध लड़ा था पाकिस्तान के खिलाफ, जिस युद्ध को भारत ने बहुत ही शानदार तरीके से जीत लिया था। उसके बाद पाकिस्तान को ये लगने लगा कि अगर हमने भारत को इंटरनली कमज़ोर नहीं किया तो इन फ्यूचर भारत हमारे लिए ख़तरा बन सकता है। इसलिए पाकिस्तान ने टोपेक प्लान शुरू किया। इस प्लान के छः चरण होते हैं। आज ऐसा माना जाता है कि पाकिस्तान जो है वो फिफ्थ और सिक्स्थ चरण में पहुंच चुका है। तो इस प्लान के तहत वो छः चरण कौन से हैं उनको हम सीक्वेंस में डिटेल वाइज समझेंगे। तो अगर मैं पाकिस्तान के पहले चरण की बात करूं under this plan टोपेक प्लान, तो पाकिस्तानी सेना और आईएसआईएस मिलके क्या करेंगी कि कश्मीर यूथ को भड़काएंगी, उनको जिहाद के लिए तैयार करेंगी, घुसपैठ के लिए उनको बोला जाएगा जिससे कि आतंकवादी हमले कश्मीर में करवाए जा सकें। मदरसे और मस्जिदों को और भी ज़्यादा बढ़ाया जाएगा ताकि आतंकवादी हमले करवाने में और भी ज़्यादा आसानी हो सके। दूसरे चरण में गैर मुसलमानों को टारगेट किया जाएगा। इसमें सांप्रदायिक दंगे करवाए जाएंगे, कम्युनल राइट्स करवाए जाएंगे। जो लोग भारत का समर्थन करते हैं कश्मीर में, उनको कश्मीर से बाहर कर दिया जाएगा ताकि कश्मीर के ऊपर आतंकवादियों का होल्ड और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो सके। तीसरे चरण की अगर मैं बात करूं तो इसमें गैर सुन्नी मुसलमानों को भी भड़काया जाएगा कि आप प्रोटेस्ट करें, भारत सरकार के खिलाफ बगावत करें। इसका रिज़ल्ट हमें ये देखने को मिलता है कि 1988 में पंडितों का नरसंहार हुआ था, सिखों का नरसंहार हुआ था, जिसे हम कश्मीर एक्सोडस भी बोलते हैं। अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। फोर्थ चरण की अगर हम बात करें तो इसमें पुलिस को टारगेट किया जाता है, पुलिस के खिलाफ प्रदर्शन किया जाता है, भारत विरोधी नारे लगाए जाते हैं ताकि लोग पुलिस का सपोर्ट ना करें और पुलिस के खिलाफ प्रदर्शन करें, जिससे कि भारत में स्पेशली कश्मीर में और भी ज़्यादा इंस्टेबिलिटी आएगी। फिफ्थ चरण की बात करें तो इसमें पुलिस पर्सनल जो होते हैं, सिपाही होते हैं, उनकी हत्या की जाती है ताकि कश्मीर यूथ को ये बताया जा सके कि आप पुलिस ज्वाइन ना करें, और अगर कोई कश्मीरी यूथ पुलिस ज्वाइन नहीं करेगा, Jammu and Kashmir के लोग पुलिस को ज्वाइन नहीं करेंगे तो डेफिनेटली वहाँ पे इंस्टेबिलिटी आएगी। तो ये फिफ्थ चरण है ताकि सिपाहियों की हत्या करके लोगों के अंदर एक डर पैदा किया जा सके। छठे चरण की अगर हम बात करें, वहाँ पे पाकिस्तान अभी तक नहीं पहुँचा है। छठे चरण में क्या होगा कि पाकिस्तान डायरेक्ट जंग छेड़ देगा किसके खिलाफ, भारत के खिलाफ। तो आमने सामने सेनाओं की लड़ाइयाँ होंगी और दूसरी तरफ जो आतंकवादी होंगे वो और भी ज़्यादा आतंकवादी हमले करवाएंगे पूरे भारत में। ये है छठा चरण पाकिस्तान का। तो ये ओवरऑल प्लान है, टोपेक प्लान पाकिस्तान का, जो भारत के खिलाफ चला हुआ है ऐसा माना जाता है। और अभी तालिबान का होल्ड अफ़गानिस्तान में हो चुका है, तो ऐसा माना जाता है कि तालिबान अगर अफ़गानिस्तान में स्ट्रॉन्ग हो गया तो अब भारत में इस तरह की आतंकवादी एक्टिविटीज़ हमें और भी ज़्यादा देखने को मिल सकती हैं, जो भारत के लिए बेहद ही ख़तरनाक साबित हो सकता है। तो फ्रेंड्स, ये थी एक छोटी सी वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you very much.